हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HSE Tips में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपसे बात करेंगे SCBA के बारे में, that mean self contain breathing apparatus के बारे में। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे SCBA क्या है, SCBA का उद्देश्य क्या होता है, that means कहाँ पे यूज किया जाता है। फिर हम बात करेंगे उसके मेथड ऑफ यूज के बारे में कि SCBA को कैसे यूज करते हैं, कैसे हम उसको पहनते हैं, उसका प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। Then after हम बात करेंगे SCBA के एवरी पार्ट्स के नाम बताएंगे हम, जिसमें एक एक आइडेंटिफाई किया जाएगा कि क्या-क्या पार्ट्स को क्या-क्या बोला जाता है, ठीक है। Then after हम बात करेंगे अगर कितना Pressure है तो उसका कितना ड्यूरेशन होगा, ठीक है, अर्थात कि कितना Pressure पे हम कितना समय तक SCBA का यूज कर सकते हैं। एट द लास्ट में हम आपसे बात करेंगे कैलकुलेशन ऑफ Duration के बारे में कि कैसे हम उसका कैलकुलेशन कर सकते हैं कि SCBA की कैपेसिटी कितने समय के लिए है, ठीक है। तो ये सारा टॉपिक हम आज के वीडियो में कवर करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिरी तक। आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे Subscribe करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे SCBA क्या है। SCBA एक life saving equipment है जिसे ऐसे वातावरण में सांस लेने योग्य हवा प्रदान करने के लिए पहना जाता है जो जीवन या स्वास्थ्य के प्रति तुरंत खतरनाक साबित हो सकता है। जैसे कि कहीं पे टॉक्सिक गैस है, कहीं पे मान लीजिए ऑक्सीजन डिफिशियंसी है, तो इन स्थानों पे SCBA का यूज किया जाता है।
अब हम बात करेंगे SCBA के प्रयोग के पर्पज के बारे में, आइए जानते हैं। SCBA का मेन उद्देश्य उस व्यक्ति को प्रोटेक्ट करना है जो उसे पहनता है, जहां पे भी ऑक्सीजन की कमी हो, डस्ट हो, गैस हो, वेपर्स हो, उन स्थानों पे।
आपकी जानकारी के लिए एक ट्रिक भाषा में बताता हूँ कि SCBA का उपयोग कहाँ पे करते हैं। इसके लिए एक सिंपल सा वर्ड है T O S, TOS. That means T for toxic, O for oxygen deficiency, S for smoking.
इन
स्थानों पे इसका यूज किया जाता है। एक सिंपल फार्मूला आप याद रखने का, टॉस। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे मेथड ऑफ यूज के बारे में कि SCBA को कैसे यूज किया जाता है। देखिए, इसका अगर मेथड के बारे में बात करें तो इसके दो प्रकार से इसका यूज किया जाता है। फर्स्ट है आपका कोट टाइप एंड सेकेंड है आपका ओवरहेड टाइप।
देखिए, फर्स्ट कोट टाइप में क्या होता है कि जब हम SCBA सेट को पहनना होता है तो सबसे पहले उसको अपने सामने रखते हैं। Then जो आपका SCBA सेट का शोल्डर स्ट्रैप होता है उसको अपने शोल्डर पर रखते हैं। Then again जो आपका सेकंड वाला जो शोल्डर स्ट्रैप होता है उसको दूसरे हाथ के शोल्डर पे रखते हैं। इस प्रकार से हम इसको पहनते हैं एज लाइक जैसे कि हम कोट पहनते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसका नाम है कोट टाइप।
ओवरहेड टाइप में क्या होता है कि जो हमारा स्काबा सेट होता है हाइट पे होता है, उस स्थिति में हम क्या करते हैं कि डायरेक्ट जो आपका बैक प्लेट होता है उसका, उसको पकड़ते हैं और अपने दोनों हाथों को डायरेक्ट शोल्डर में, शोल्डर स्ट्रैप होता है उसमें डाल के पहले ही रखते हैं और धीरे-धीरे पीछे की तरफ छोड़ते हैं। इस प्रकार से जो आपका स्काबा सेट होता है वो सीधे आपके पीठ पे चला जाता है। और फाइनली हम क्या करते हैं, जो आपका स्ट्रैप होता है सब स्ट्रैप को टाइट करते हैं और बांध लेते हैं। इस प्रकार से हम इसको पहन लेते हैं, ठीक है, क्लियर।
अब हम बात करेंगे एस्काबा कंपोनेंट्स के बारे में, that means part of name के बारे में कि एस्काबा के पार्ट्स को क्या-क्या नाम दिया गया है और हम क्या बोलते हैं, आइए जानते हैं और उसका क्या-क्या यूज होता है, एक-एक पार्ट्स को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए फर्स्ट है आपका सिलेंडर। ये क्या होता है कि इसमें एयर भरा होता है जो कि 300 बार प्रेशर होता है, ठीक है। जब ये एक सील होता है तो 300 बार इसमें प्रेशर होता है, जिसका जो प्रेशर टेस्टिंग होता है 450 बार पे इसका प्रेशर टेस्टिंग होता है। यह एक प्रकार का कार्बन से बना होता है जिसमें 75% कार्बन और 25% एलॉय धातु होती है, ठीक है, उससे बनता है। जब इसमें 300 बार प्रेशर होता है तो इसका जो वेट होता है 8.5 केजी होता है, जबकि जब ये खाली हो जाता है, इम्प्टी होता है, तो इसका जो वेट होता है 5.3 केजी होता है। इसकी वाटर कैपेसिटी 6 लीटर होती है, जो आपका सिलेंडर होता है उसमें 6 लीटर वाटर कैपेसिटी होती है। हम आगे में बताएंगे जब इसका कैपेसिटी ड्यूरेशन का जब कैलकुलेशन करेंगे तो इसका वाटर से क्या कनेक्टिंग है, ठीक है। इसका जो एयर कैपेसिटी होता है वो 1800 कैप लीटर की कैपेसिटी होती है इस सिलेंडर का, ठीक है। अब आगे में देखिए ये होता है सिलेंडर मेन वाल्व है, इसका काम क्या होता है, जो भी इसमें प्रेशर है उसको रिलीज करता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ये आपका बॉडी हार्नेस होता है जो कि पूरा जो एस्काबा के पार्ट्स को होल्ड करता है। देखिए इसको बोलते हैं बैक प्लेट। ये क्या है, जो आपका सिलेंडर होता है उसको होल्ड करता है, जो कि कार्बन से बना होता है। और ये क्या, इसका जो काम होता है, जब जो व्यक्ति पहनता है उसके जो पीठ है उससे ये अटैच होता है, ओके। नेक्स्ट देखिए ये वेस्ट स्ट्रैप है। ये क्या करता है, जो हमारा कमर है वहाँ पे एक स्ट्रैप होता है जो कि सिलेंडर को टाइट करता है। नेक्स्ट शोल्डर स्ट्रैप, इसका काम क्या होता है कि जो हमारा सिलेंडर होता है उसको हमारे शोल्डर के थ्रू यहाँ पे इसको पहना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वार्निंग विस्टल। ये एक प्रकार का अलार्म होता है जो कि ऑटोमेटिक रेज्ड होता है। जब हमारा सिलेंडर का प्रेशर 50 बार से नीचे जाता है तो उस स्थान पे ये, उस टाइम पे ये क्या करता है, ऑटोमेटिक अलार्म देना चालू कर देता है, या उस टाइम जो व्यक्ति उसको पहनता है उसको वो इंडिकेट करता है कि अब आपके पास टाइम नहीं है, अब आप इमरजेंसी में तुरंत अपना कार्य छोड़िए और यहाँ से बाहर निकलिए, ठीक है, उसका ये अलार्म देता है। नेक्स्ट है ये आपका प्रेशर गेज होता है। यहाँ पे इसका काम क्या होता है, जो हमारा सिलेंडर में प्रेशर है वो उसको शो करना होता है, या एक रेडियम मेटल से बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एक होता है एलडीबी। यहाँ पे एलडीबी आपका होता है, थोड़ा इसको ध्यान से देखिएगा। ये एलडीबी मतलब कि लॉन्ग डिमांड वाल्व।
ये क्या करता है कि जो हमारा प्रेशर है सिलेंडर में, हम डायरेक्ट वहाँ से प्रेशर ऑन कर दिए मेन वाल्व से, लेकिन कितना प्रेशर वहाँ से ज़्यादा भी तो आ सकता है, लेकिन जो वियरर होता है यहाँ से इस प्रेशर को रिड्यूस कर सकता है अपने हिसाब से, जितना उसका लंग्स का डिमांड हो सकता है उसके हिसाब से इसको सेट करता है। ओके, देन ये बोलते हैं इसको फेस मास्क बोलते हैं। ये क्या होता है, हमारे आई को प्रोटेक्ट करता है, आंखों को प्रोटेक्ट करता है। और ये क्या करता है, इसी के द्वारा हम हमको हमारे नाक को द्वारा हमारे लंग्स तक एयर को प्रोवाइड भी करता है। ओके, फेस मास्क बोलते हैं इसको। इसमें क्या होता है, कई प्रकार के स्ट्रैप्स होते हैं जो कि जो हमारा फेस मास्क होता है उसको होल्ड करता है। जैसे कि आपका हेड स्ट्रैप होता है, नेक स्ट्रैप होता है, ठीक है। इसको क्या करते हैं, जब हम टाइट करते हैं तो जो हमारा मास्क होता है फेस मास्क, वो हमारे चेहरे पे पूरा अच्छे से पैकअप हो जाता है, जिससे कि जो हमारा हवा जो आता है सिलेंडर से वो इजीली हमको मिलता है, जिसमें किसी प्रकार का लीक नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट इसको वीजर बोलते हैं। ये क्या है कि देखने के काम आता है। तो ये कुछ कंपोनेंट्स हैं जो कि एस्कावा सेट में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्रेशर एंड ड्यूरेशन के बारे में कि डैट मीन्स कितना प्रेशर रहेगा तो हम कितनी समय तक एस्कावा सेट से खुद को सांस ले सकते हैं। देखिए आइए जानते हैं। जो कि हमारा सिलेंडर होता है 300 बार प्रेशर होता है, जिसमें हम 45 मिनट तक लेते हैं। लेकिन जब ये कम आता है तो वैसे वैसे हमारा ड्यूरेशन भी कम होता जाएगा। जब उसका प्रेशर 250 बार आता है तो हम केवल 37.5 मिनट्स ही उसका यूज कर सकते हैं। देन आफ्टर सेम ऐसे ही अगर 200 बार है तो ओनली 30 मिनट्स, 150 बार है तो 22.5 मिनट्स, 100 बार है तो 15 मिनट्स, ओनली 50 बार है तो 7.5 मिनट्स हम इसका यूज कर सकते हैं। ये कैलकुलेशन कैसे निकलता है आइए जानते हैं। देखिए एक फार्मूला होता है कि जब भी हमको ड्यूरेशन निकालना होता है कि एस्कावा सेट हमारा कितना समय तक चलेगा, तो जो हमारा प्रेशर बार होता है, और मैंने ऑलरेडी आपको वाटर की कैपेसिटी बताया था कि जो हमारा सिलेंडर है सिक्स लीटर वाटर कैपेसिटी उसकी होती है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करके हम 40 से डिवाइड करते हैं। जैसे कि मान लीजिए जो हमारा सिलेंडर है 300 बार प्रेशर है उसमें, और जो उसकी वाटर की कैपेसिटी कितना है सिक्स है, तो 300 hundred into six divided by forty, जब हम इसका कैलकुलेशन करेंगे तो कितना आएगा ओनली 45। तो ये हमारा 45 मिनट जो हमारा कैलकुलेशन निकालता है, यही है जिसके द्वारा कि हम आइडेंटिफाई करते हैं कि हमारा सिलेंडर की वैलिडिटी कितना है। ऐसे ही हम अन्य जो भी मैंने आपको एग्जांपल में बताया उसका भी आप यहाँ से कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, जिससे हम आसानी से समझ सकते हैं कि जो हमारा सिलेंडर है उसकी कैपेसिटी कितने देर की है। और इस प्रकार से हम अपनी सुरक्षा को ध्यान रखते हुए इस कार्य को सेफली कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल था। तो कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने टीम का ख्याल रखें। धन्यवाद।